मणिपुर की घटना में मुस्लिम एंगल एक बड़े न्यूज़ एजेंसी ने रात अचानक साजिशन इस एंगल को डाला और जब उनकी चोरी पकड़ी गई तो फिर वो ट्वीट जो है वो डिलीट कर करके भाग गया। एएनआई नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर एक ट्वीट करता है कि मणिपुर पुलिस ने वायरल वीडियो में लिप्त एक आरोपी को पकड़ लिया है, जिसका नाम मोहम्मद इबुनगो उर्फ अब्दुल हिलीमी है। पिता का नाम तोम्बा खान लीम है। बाप का नाम भी जानबूझ करके लिखा गया क्योंकि उसमें खान आ रहा है। इम्फाल पुलिस ने अब्दुल हलीम नामक युवक को प्रीपक के नाम से मामले में जुड़े हुए संगठन से जुड़े हुए होने की वजह से गिरफ्तार किया था, लेकिन एएनआई ने गिरफ्तार व्यक्ति को निर्वस्त्र कर घुमाने और गैंगरेप मामले से जोड़कर ट्वीट किया, जो कि दोनों ही मामले बिल्कुल अलग-अलग हैं। सच्चाई सामने आने पर एएनआई ने कुछ देर बाद ही ट्वीट डिलीट कर दिया, लेकिन सरकार से जुड़े हुए कई ऐसे व्यक्ति और उसके साथ ही Bhartiya jhanta Party की जो ट्रोल आर्मी है उसने तुरंत इस ट्वीट को रीट्वीट करना शुरू कर दिया। और कई ट्विटर हैंडल ऐसे हैं जिनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फॉलो करते हैं, चाहे वो बग्गा हो, वैदिया हो, कई ऐसे ट्विटर हैंडल्स हैं जिनको प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं। अब आप सोचिए, जिनको प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं उनकी रीच कितनी होगी। साजिशन ये नाम रखा गया ताकि ये बताया जा सके कि इस घटना में मुसलमानों का इन्वॉल्वमेंट है। हालांकि मुसलमानों का इस घटना में दूर दूर तक कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जिस शख्स का नाम इन्होंने ट्वीट किया वो दूसरे एक संगठन से जुड़े हुए मामले में गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि ये पूरा मामला फर्जी तौर पर जानबूझ करके, और फिर इस ट्वीट को एनडीटीवी ने भी रीट्वीट किया। देश का एक बड़ा चैनल सही माना जाता था, लेकिन जब से अडानी के पास आया है यहां पर भी इस तरह की हरकतें हो रही हैं। अब आइए मैं आपको बताता हूं कि इम्फाल पुलिस के जरिए जो प्रेस नोट जारी किया गया था, Imphal east district police Thoubal जिले के थाने का यह मामला था, सेकमई थाने का, जिसमें वायरल वीडियो में तीन और लोगों को गिरफ्तार किया, यानी कुल चार गिरफ्तार हुए हैं। लेकिन यह मामला दूसरी जगह का था, इसको मिला करके इस ट्वीट को Bhartiya jhanta Party के कैडर ने रिट्वीट करके मुसलमानों को घेरना शुरू कर दिया। और उस पर आप अगर ट्वीट पर जाएंगे बग्गा के, तो उसमें कुछ लोग लिख रहे हैं कि हमें मालूम था कि ये काम अब्दुल का ही होगा। इस तरह के ट्वीट, सैकड़ों ट्वीट उस पर आ रहे हैं, उस पर जवाब आ रहे हैं, यानी ट्रोल आदमी ने अपना काम करना शुरू कर दिया। शेफ वैद्या, तजेंद्र बग्गा, ऋषि बागरी, मिस्टर सीना, इन तमाम लोगों को प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं। पुलिस ने अपने नोट में एक चीज़ और है कि पुलिस ने अपने नोट में जो तीन आरोपियों को इस घटना से जुड़े हुए तीन जो आरोपी हैं उनको जो गिरफ्तार किया है, तो अपने नोट में सिर्फ थ्री मोर अरेस्टेड करके उनके नाम नहीं लिखे हैं, लेकिन फिर एक संग, एक संगठन से जुड़े हुए एक मुस्लिम को जो गिरफ्तार किया गया है उसका पूरा एड्रेस तक लिख दिया है, उसका नाम, उसके किस नाम से वो मशहूर है, किस नाम से उसके, उसका बाप का नाम क्या है, ये तमाम नाम लिखे हैं। लेकिन जानबूझ करके उन तीनों आरोपियों के नाम पुलिस ने नहीं लिखे हैं अपने प्रेस नोट में, ताकि उनके नामों के बारे में लोग को जान ना पाएँ। ये एक बड़ा सवाल है, किस तरह से फर्जीवाड़ा, किस तरह से गुमराह करती है पुलिस और इस गुमराह कुन प्रोपेगेंडे में किस तरह से मीडिया को शामिल किया जाता है। उसके बाद Bhartiya jhanta Party के कुछ ट्रॉलर आ जाते हैं और उसके बाद फिर उनकी पूरी आर्मी इसमें कूद पड़ती है और मुसलमानों को बदनाम किया जाता है। शुक्रिया। आपको हमारी कोशिश कैसी लगी जरूर बताएं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, उसके साथ ही फॉलो भी करें।